नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक एक दिसंबर को शाम चार बजे। Jharkhand कैबिनेट की बैठक अब एक दिसंबर को होगी। पहले ये बैठक 28 नवंबर को बुलाई गई थी। Jharkhand मंत्रालय में होने वाली कैबिनेट की बैठक की तारीख में बदलाव की जानकारी मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग द्वारा दी गई है। ये बैठक शाम चार बजे से होगी। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग द्वारा सूचित किया गया है कि 28 नवंबर यानी सोमवार को शाम चार बजे से होने वाली मंत्रिपरिषद की बैठक अब एक दिसंबर यानी गुरुवार को चार बजे से होगी। मंत्रिपरिषद यानी कैबिनेट की बैठक Jharkhand मंत्रालय स्थित मंत्रिपरिषद कक्ष में होगी। Jharkhand कैबिनेट की बैठक की तारीख में बदलाव किया गया है। पहले ये बैठक 28 नवंबर को होनी थी, अब ये मीटिंग एक दिसंबर को होगी। बता दें, प्रोजेक्ट भवन में शाम चार बजे से कैबिनेट की बैठक होगी। इससे पहले 10 नवंबर को कैबिनेट की बैठक बुलाई गई थी। द्वितीय छात्र संसद में ज्वलंत मुद्दे उठा रहे सदस्य। Jharkhand विधानसभा स्थापना दिवस समारोह के अवसर पर विधानसभा की द्वितीय छात्र संसद का आयोजन हुआ, जिसमें सदस्य मौजूदा ज्वलंत मुद्दों को उठा रहे हैं। सदस्यों ने हिट एंड रन, बिजली संकट जैसी समस्याओं पर छात्र संसद में सवाल उठाए। छात्र संसद में स्पीकर रविंद्रनाथ महतो, विधायक दीपिका पांडे सिंह, अमित मंडल, स्टीफन मरांडी भी मौजूद हैं। बता दें कि राज्य भर से 24 छात्र छात्राओं का चयन छात्र संसद के लिए हुआ है। इसके लिए अलग अलग विश्वविद्यालयों के 111 छात्रों के ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट और इंटरव्यू के बाद चयनित 24 छात्र छात्राओं का चयन हुआ। इसके लिए Ranchi से साक्षी प्रिया, खूंटी से पूजा शेखर, सिमडेगा से दिव्य वंसल, लोहरदगा से गीता श्रेय, पूर्वी सिंहभूम से सीमा हेम्ब्रम, पश्चिमी सिंहभूम से Hemant, सरायकेला से विवेक कपूर, हजारीबाग से मुस्कान कुमारी सिन्हा, वहीं रामगढ़ से कौशल कुमार, चतरा से आस्था कुमारी, धनबाद से पीयूष कुमार, कोडरमा से सचिन, गिरिडीह से रुद्र प्रताप, dumka से सुहानी, देवघर से आकाश, गोड्डा से स्वाति, साहेबगंज से खुशीलाल पांडे, पाकुड़ से कांकुली, पलामू से गोविंद कुमार और गढ़वा से आदित्य राज का चयन हुआ है। Ranchi में तीन दिवसीय एक्सपो का आयोजन। Ranchi में तीन दिवसीय एक्सपो का आयोजन किया गया, जिसका उद्घाटन राज्यपाल रमेश बैस ने किया। राजधानी के मोराबादी मैदान में तीन दिवसीय एक्सपो कार्यक्रम की शुरुआत हुई। राज्यपाल रमेश बैस ने कार्यक्रम का उद्घाटन किया। इस एक्सपो कार्यक्रम में तीन दिनों तक कई तरह के स्टॉल लगाए जाएंगे। उद्घाटन के मौके पर Jharkhand चैम्बर के अध्यक्ष सहित कई व्यापारी मौजूद रहे।
Ranchi में जमीन कारोबारी की हत्या से ग्रामीण आक्रोशित। नगड़ी थाना क्षेत्र के लालगुटवा निवासी जमीन कारोबारी सूरज महली की हत्या के विरोध में लालगुटवा क्षेत्र के ग्रामीणों ने Ranchi गुमला मुख्य मार्ग एनएच तेईस को कटहल मोड़ के पास घंटों जाम किया। ग्रामीण जाम कर विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। ग्रामीणों की मांग थी कि जल्द से जल्द हत्यारे की गिरफ्तारी हो। जाम होने से सड़क के दोनों ओर वाहनों की लंबी कतार लग गई थी। नगड़ी थाना प्रभारी ओम प्रकाश पप्पू जाम स्थल पर पहुंचे और ग्रामीणों से वार्ता की। काफ़ी समझाने के बाद और हत्यारों की जल्द गिरफ्तारी का आश्वासन मिलने पर ग्रामीणों ने जाम हटाया। बता दें कि सूरज महली की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। उसका शव इटकी मोड़ थाना क्षेत्र के तुरगुंडू गांव के लदा नदी से इटकी पुलिस ने शव बरामद किया था। Jharkhand का ऐसा गांव जहां धान कटनी के लिए नहीं देते मजदूरी। पश्चिमी सिंहभूम जिले के कई गांवों में आज भी धान कटनी के बाद नगद मजदूरी देने की परंपरा नहीं है। ग्रामीणों में आपसी सहयोग से कार्य निपटाने की परंपरा है। इसे देंगा देपेंगा कहा जाता है। इसके तहत ग्रामीण एक दूसरे की फसल काटकर मदद करते हैं। कोई मजदूरी नहीं लेता देता। इससे कृषि कार्य आसानी से निपट जाते हैं। ऐसा ही एक गांव है कुतुमबेड़ा। यह जिला मुख्यालय से पाँच किलोमीटर की दूरी पर है। बता दें, बुजुर्गों के अनुसार आदिवासी समाज में सदियों से परंपरा है। जिले के अधिकांश गांवों में अब यह परंपरा खत्म हो चुकी है। पूर्ति टाइटल बहुल कुदुमबेड़ा के किसान ने परंपरा को अब भी बचा कर रखा है। इसका कड़ाई से पालन करते हुए खेत में 150 से 200 ग्रामीण एक बार में उतरते हैं। सारंडा व पोडाहाट का जंगल नक्सलियों से मुक्त। बुढ़ा पहाड़ के बाद अब कोल्हान क्षेत्र का सारंडा व पोडाहाट का जंगल भी नक्सलियों से खाली हो चुका है। यहाँ सक्रिय नक्सली अब ट्राई जंक्शन क्षेत्र सरायकेला खरसावां खूंटी व पश्चिमी सिंहभूम की सीमा में फंसे हुए हैं। ये नक्सली खाली कराए गए क्षेत्र में प्रवेश न करे, इसके लिए भी सीआरपीएफ व Jharkhand पुलिस ने कमर कस ली है। ट्राई जंक्शन क्षेत्र में रेगरा हातू के बाद हलमद, जामरो व सुईतबा में सुरक्षा बलों के नए कैंप तैयार हो चुके हैं। इन कैंप के सुचारू होते ही नक्सलियों का सरंडा व पोडाहाट के जंगल की ओर मूवमेंट रुक जाएगा और उन पर दबाव बढ़ जाएगा। इसके बाद बचे हुए नक्सलियों के पास एक ही रास्ता बचेगा कि वे किसी तरह वहां से भाग जाए या आत्मसमर्पण कर दे। Jharkhand के सरकारी स्कूलों का हर माह दौरा करेंगे अधिकारी। सरकारी स्कूलों की स्थिति में सुधार तथा बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित करने के लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग तथा Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के पदाधिकारी अब हर माह कम से कम एक बार जिलों का दौरा करेंगे। इसे लेकर सभी 24 जिलों में एक एक जिले की जिम्मेदारी निदेशक से लेकर अवर सचिव स्तर के पदाधिकारियों को दी गई है। इस क्रम में अधिकारी शिक्षा कार्यालयों तथा स्कूलों का निरीक्षण कर शिक्षा परियोजना की समीक्षा करेंगे तथा वहां की कमियों की पड़ताल कर विभाग को रिपोर्ट भी सौंपेंगे।
स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार स्वयं हर सप्ताह किसी न किसी जिले के स्कूलों का निरीक्षण कर रहे हैं। इस क्रम में उन्हें स्कूलों में कई कमियाँ खामियाँ मिल रही है। सरकार ने चारों ओर मचाई लूट खसोट, अन्नपूर्णा देवी। Jharkhand में जब तक हेमंत सोरेन की सरकार रहेगी तब तक इस राज्य का भला होने वाला नहीं है। राज्य की हेमंत सरकार भ्रष्टाचार में आकंठ डूबी हुई है। चारों ओर लूट खसोट का बोलबाला है, लेकिन अब इस सरकार को चैन से रहने नहीं दिया जाएगा। हेमंत हटाओ Jharkhand बचाओ आंदोलन भाजपा ने इसी उद्देश्य से शुरू किया है। यह बात गुरुवार को केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने इटखोरी में कही है। बता दें, केंद्रीय राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी यहाँ के ऐतिहासिक मां भद्रकाली मंदिर में पूजा अर्चना करने आई थी। पूजा अर्चना के पश्चात मीडिया के साथ वार्ता में उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार पर Jharkhand की हेमंत सरकार को परेशान करने का आरोप पूरी तरह से बेबुनियाद है। दरअसल हेमंत सरकार ने राज्य में लूट खसोट मचा रखी है। ऐसे में जांच एजेंसियों का सक्रिय होना लाजमी है। धनबाद के भेलाटांड में युवक की हत्या। धनबाद के भेलाटांड में बुधवार की रात 28 वर्षीय विजय ठाकुर की हत्या कर दी गई है। हालांकि बरवाड़ा थाना की पुलिस ने मामले में सक्रियता दिखाते हुए 12 घंटे के अंदर ही वारदात को अंजाम देने वाले उसके साला अभिषेक महतो को गिरफ्तार कर लिया है। हत्या के आरोपित साले की निशानदेही पर पुलिस ने हत्या में प्रयुक्त खून से सना बांस भी बरामद कर लिया है। वारदात को अंजाम देने के बाद अभिषेक घर छोड़कर फरार था। उसका मोबाइल रात से स्विच ऑफ था। पुलिस को पूरा शक था कि हत्या में उसी का हाथ है, लिहाजा पुलिस रात से ही उसे ढूंढ रही थी। कस्तूरबा विद्यालय के 80 छात्राएं बीमार। बदलते मौसम में बीमारियां भी तेजी से बढ़ रही है। सुंदरनगर स्थित कस्तूरबा विद्यालय में एक साथ कई तरह की बीमारी फैलने की संभावना जताई गई है। इसकी जानकारी स्कूल प्रबंधन ने जिला स्वास्थ्य विभाग को दी थी। सिविल सर्जन डॉक्टर साहिर पाल ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए छह सदस्यीय टीम गठित किया था। बुधवार के ये टीम जांच करने पहुंची, जहां जिला महामारी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर असद ने बताया है कि स्कूल में 135 छात्राओं की जांच की गई। इस दौरान लगभग 80 बच्चे सर्दी, खांसी, सिर दर्द, बदन दर्द से ग्रसित मिले। वहीं 9 बच्चों में चेचक व डेंगू के लक्षण मिलने के बाद सभी का नमूना लिया गया और जांच के लिए एमजीएम मेडिकल कॉलेज भेजा गया है। Jharkhand विधानसभा में छात्र सांसद बच्चों ने सीखी विधायकी की बारीकियां। Jharkhand विधानसभा स्थापना दिवस के आखिरी दिन गुरुवार को द्वितीय छात्र संसद में प्रदेश के छात्र छात्राओं ने संसदीय प्रक्रिया की जानकारी ली। छात्र विधानसभा में संसदीय प्रक्रिया का पालन करते हुए विधानसभा की कार्यवाही में हिस्सा लिया। छात्रों में से ही मुख्यमंत्री, नेता प्रतिपक्ष और स्पीकर का चुनाव किया गया। सदस्यों ने सवाल पूछे और संबंधित विभागों के मंत्रियों ने उसके जवाब भी दिए।
इस आयोजन को भारतीय जनता पार्टी के नेता और Jharkhand विधानसभा के पूर्व स्पीकर सीपी सिंह ने अच्छा प्रयास बताया है। उन्होंने कहा है कि यह छात्र विधानसभा है। छात्र विधानसभा और असल विधानसभा में अंतर होता है। आज शांतिपूर्ण माहौल में सत्ता पक्ष और विपक्ष ने सदन चलाया, वास्तव में ऐसा नहीं होता है। राजनीति को धर्म से अलग नहीं कर सकते मंत्री उरांव। Jharkhand सरकार में वित्त मंत्री और वरिष्ठ कांग्रेस नेता डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि राजनीति को धर्म से अलग नहीं कर सकते। साथ ही उन्होंने कहा है कि कांग्रेस के अच्छे दिन आएंगे। कैश कांड में कांग्रेस विधायकों की गिरफ्तारी को डॉक्टर उरांव ने पार्टी पर गहरा धब्बा बताया है। उन्होंने कहा है कि पहले हम लोग दूसरी पार्टियों को बिकाऊ कहते थे, अब हमारी ही पार्टी के लोग बिकने लगे हैं, यह सही नहीं है। बता दें, उन्होंने कहा है कि वर्ष 2020 में ही उन्होंने कह दिया था कि कांग्रेस के लोगों को तोड़ने की कोशिश हो रही है। इस पर दिल्ली से कहा गया कि ऐसे बयान क्यों दे रहे हैं। उस समय श्री उरांव ने हाईकमान को बताया कि अगर सतर्क नहीं हो तो पार्टी टूट जाएगी। उन्होंने कहा है कि इस बार हम लोगों को जितनी निगरानी रखनी चाहिए थी नहीं रख पाए।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.